हेलो गाइज वेलकम बैक और आज हम दोबारा से कंटिन्यू करने वाले हैं लास्ट ए रोल सर्फाइवल और फाइनली गाइज यह अपना ग्लोवल रेंक सर्वर को होने वाला है डे नमबर सावन तो जैसे कि आप सबीना आमारे पिछला एपिसोट में देखा होगा कि लास्ट में हम लोग मिलेटरी ड्रॉप वगेरा लूटने गए थे जैसी हम लोग वहाँ पर पहुंचे हैं और मिलेटरी में तो कोई बंदा आया नहीं बट जो बंदे मिलेटरी आ रहे थे ड्रॉप वगेरा लूटने के लिए तो उन्हें लगए कि ड्रॉप वगेरा लूट के यही बंदे लेके आ रहे जिनका बेस पीकवूट के पास्ट में है तो सारे के सारे बंदे जो एना अपने विस्प में कैंप वगेरा खरने लगे थे जैसी हम लोग आये हम लोग ने तीन चार बंदों को मारा और उनका अपने पास काफी ज़्यादा गंस वगेरा आज शुका था तो सबसे पहले हम लोग ने डिसाइड करा चलो यार गंस वगेरा सेफ करते हैं और मैने सारी की सारी गंस तो सेफ कर लिए तो चलो यार अभी यह से करते हैं आप फटावट से बाहर चलते हैं ओके अपने सब्सक्राइबर को कोई बंदा मारा देखते हैं यार कौन बंदा अपने सब्सक्राइबर को मारा अच्छा ये था तो सबसे पहले गाइस कने या पर इस बंदे को गिराया और देखते हैं इधर है बंदा एक य तो चलो यार अभी हम लोग दुबारे से चलते हैं बाहर एंड देखते हैं एक बंदा ये रहा देखो यहाँ पे है इसको भी मारा भाई एक हैट शॉट लगा 78 का एड बाकी सारे के सारे बॉड़ी तो चलो यार इस चलते हैं इसका पेटी उठाएंगे यहाँ पे कुछ बॉक्स हैं जिनको आई थिंग मैं लूटा नहीं हूँ यहाँ पे मेरे को एक उजी मिला और यहाँ पे कुछ नहीं था ओके तो यहाँ पे गाईद उस बंदे का एमफोर है तो एक दो बॉक्स ओके एक बंदा यह रहा बट पेड के पीसे चुप चुक है यहाँ पे मैंने गोलिया चला ही रेंडम फायर था दो गोलिया उसको और करनेक्ट हुआ और बंदा यहाँ पे नौप तो चलते हैं फटावट से उसका लूट देख के आएंगे उसके अंदर क्या है बाई कुछ नहीं था उसके पास 5 का बुलिट था आई तिंक वो जो एना अपनी M4 उठाने आया था बट कहां मेरी नेजर से बचतो ली न सकता है तो चलो यार अभी अपने पास थोड़ा सा लूट वगेरा है तो सबसे पहले हम लोग वो सारे का सारे लूट जो है अपने बेस के अंदर रखते है बट यहाँ पर एक Glider वाला बंदा है बाई वो जो है ना इतना था कि उसको तो अपना gun वगेरा चाहिए इता वो जो है ना बंदा अपना बेस वगेरा यहाँ पर चैंप करने लगा था कॉफी देर तक और देखो गाइस उसको किस तरीके से हम लोग मारते हैं बट सबसे पहले यहाँ पर जो है ना अपन लोग जितना भी लूट वगेरा वो रखते हैं अपने boxes में ओके यहाँ पर हम लोग boxes में रख लिया हैं अर उसके बाद हम लोग दुबारे से जाएंगे बाहर बंदों को मार निकले our अभी यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं चलो चलते है इसे करतामना एक बारी उपर चलता हूँ मुझे थोड़ा सा अवे फिर अपना टीमेट के या नई अपने टीमेट ने भरा आई तिंग ये बंदा जोए नई यहाँ पर कैम्प कर रहे हैं एक और के फुटे स्टप्स आ रहे हैं तो डैफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है वो चत के उपर है एक बुलिट लगी उसको लगबख सिस्ती का डामेश आया भाई दीखनी रहा है वो बंदा ओरा मुंडी दीखी उसकी अच्छा लगी नहीं दीए यार उसको बुलिट लगता है मेरे को एक थोड़े सा उच्छा जागा में जाना पड़ेगा गलाइड करके भाग रहा है भाई खिदर भागे खिदर गलाइड करके गलाइडर है गाइज इस बंदे के पास तो चलते हैं फटावट्स उसको मार के आогे देखते हैं किदर भाग रहा गया मेरी खियास से अब तो यह दुबारा आईगा नहीं तो चलो यार फटावट्स और एक बंदा यहाँ पे भी है मतब दो बंदों के पास ग्लाइडर है गाइज और भाई दो बंदों के पास ग्लाइडर है अभी एक बंदे को तो मैं मारा था जो कि ग्लाइड करके भागा था एक यह रहा देखो चल वेटे निकल किदर तो भाई यहाँ पे मैंने दोनों बंदों को गिराया मतब दोनों बंदों के पास जो यह ना ग्लाइडर था इसका SMG गिरा अब मेरी क्याल से इनका AR वगेरा गिर चुक है तो यह अब SMG वगेरा लेके आएंगे और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है यह दुबारा आएंगे और च्छत में जाएंगे मैं ऐसी करता हूँ सबसे पहले तो अपने च्छत में अपन लोग रखेंगे आटा कैनन तो आटा कैनन के लिए मैं थोड़ा सा बुलेट्स वगेरा बनाता हूँ एक लोग भी चाहिए क्योंकि यह मेरा प्लाइन है अभी मैं कुछ दिर बाद ऑफलाइन जाओंगा फिर बाद मैं आओंगा ओनलाइन तो अपना जितना भी एर वगेरा लखावा है न जिस बॉक्सेज में तो उसमें लोग वगेरा लगा के नहीं रखावा है बंदा अगर चार हैंडमेट्स लगाएगा तो डैफिनेटली उसको सारका सारका लूट मिल जाएगा तो सबसे पहले यहाँ पर जो बॉक्सेज है उसमें लगाता हूँ मैं लोग तो ठीक है यहाँ पर मैंने लोग वगेरा लगा दिया है बट अभी वी अपने पास गन्स वगेरा काफी जादा है तो यह गन कहाँ पर सेफ करें देखना पड़ेगा यार अंदर चलता हूँ अंदर कोई ना कोई बॉक्सेज तो खाली पड़ा होगा तक यहाँ पर चुए ना अपना टीमेट ऑटाकेन लेखे जाने का ट्राइ कर रहाए बार में उसने ने का भाई ऐसे करते हैं बंदे आ रहे हैं बाहर केम्ट कर निकलें तो माने का वो भी तीक है रिपोर्ट चेक आउट करता हूँ ओकी गाइस यहाँ पे दोनों बंदे है मतलब जिन दोनों बंदों के पास ग्लाइडर है ना वो दोनों के दोनों बंदे यहाँ पे है तो मुझे ऐसे क्यों लग रहा है वो डेफिनेटली यहाँ पे कैम्प करेगा तो लो चलते हैं यहाँ पे अपने सब्सक्राइबर को मारा था वो बंदा डेफिनेटली वो छत में है मैं भार नहीं जा रहा हूँ मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है कैम्प करके ना मारने दे अपना सब्सक्राइबर लिख रहा भाई बंदे जोए ना इधर ही है और यह बैठा वा देखो भाई किदर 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 बंदे का स्टील एक्स भी गिरिया तो मैंने कहा यार यह बंदा जोए ना अपने छत में काफी ज़दा काम्प कर रहा है तो आपना लोग ऐसे करते हैं अपने चत की उपर लगाते हैं अभी आतो नहीं रहे नहीं तो भाई मुझे तो नहीं लग रहा अब आएंगे ये और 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 देदे लोग वाइस कहां से कहां आगया बट यार उसमें बुलेट्स वोगेरा तो काफी लगिया है उसने भी यार मेरे को काफी गंदर डामेज दिया है तो मैंने का चल बेटे फटावट से अंदर चल अपने आपको हिलब कर फिर आएंगे बाहर मतब इन बंदों को अपने से ड्रॉप का लूट तो चाहिए ही बट इनको क्या पता है अपने लोगों ने ड्रॉप का लूट जो एना पहली सिफ कर लिया है तो मैंने का यार सबसे पहले जो हैना मैं आटा कैनन रखता हूँ उपर चथ में तो मैंने यहाँ पे रैंप बनाया और अभी हम लोग लेके चलते हैं आटा कैनन बट इस टाइम तक यार आटा कैनन में जो हैना मैंने बुलेट्स वगेर नहीं डाली थी तो मैं यहाँ पे प्लेस कर रहा था प्लेस हुआ निया और वो बन्दा जो आपने में काफी गंदा फायर दिया मैंने का रोग जा बैटे निकल यहाँ पे सब बाहर तो गाइस इसके बाद यह बन्दे जो है न यहाँ पे आए नहीं उन्हें भी लग गया था यार हम लोग इनके बेस के पास जीत नहीं पाएं और कुछ दिर बाद यही बन्दे गाइस ऐसे बोलने लगे तें कार्गो आया था कार्गो में हम लोग गये नहीं थे क्योंकि कार्गो जो है ना ऊपर था क्या बोलते हैं क्रूड एल के साइड में मैंने का यार वहाँ पर जब तक जाएंगे तब तक तो कार्गो लूट ज जो यह ना बाद में बताया है नहीं अपना वेस का लोकेशन एंड लोकेशन डे भी रहते हैं वो भी गलाद के लिए तो चलो यार अभी हम लोगोंने बुलेट्स वगेरा लगबग बनाके रेडी कर दिया है मैंने भी गाड़ी वगेरा रेडी है मेरा अभी जो यह ना चार्ज के करी फ्यूल है आई तिंग इतने में तो काम बनी जाएगा तो चलो यार अभी हम लोग चलते हैं फटावट से किदर एरपोड टैंक फोर्ड के आएंगे तो ओके गाइस यहां पर हम लोग एरपोर्ड पहुंच चुके हैं और देखना मैंने जिस तरीके सा बतात होने घुम घुम के टैंक फोर्ड ना तो अपने सब्सक्राइबर भाई लोग आई तिंग में को देखते रहांगे कि मैं टैंक किस तरीके से फोर्ड तो वो बंदे भी जो है ना घुम घुम के फोर्ड रहते बट यार टैंक ने उनको क्या ही मारा ना मेरा हसस के पैट दर हो गया बट आज वहना है इस मैं आपको एक और तरीका बताने वाला हूं यह काफी ज़्यादा सेफ है मतलब अगर आप लोग सिंगल हो तो यह तरीका का फोर्ड ना सबसे ज्यादा बैटर रहता है बट सबसे पहले यार टैंक फोर्ड ने जा रहे है तो यहार बैग लगा तो मैंने का चलो यार फटावट से में इनको टर्फ वगेरा देता हूं अपना बैग वगेरा लगा लेंगे मेरे तो अल्रेडी है तो लगाने की ज़रूरत नहीं है चलो बगी तो ओके गाईज यहाँ पर मैंने दोनों को ठर्फ दिया जिनका बैग नहीं है वो यहाँ पर अपना बैग वगेरा लगा लेंगे और उसके बाद चुवे न अपना लोग दुबारे से चलते हैं सीधा टैंक फोर्ड ने के लिए वैसे पिछले दिना आये थे हम लोग टैं तो सीन कट मत किया करो फास्ट फॉरवर्ड कर दिया करो तो आज हैंने गाईज हम लोग पूरा फास्ट फॉरवर्ड करके चलेंगे आज आपको मैं फूरा दिखाने वाला हूं कि किस तरीके साम लोगों ने टैंक फोर्ड आथा मेरे पास ओनली हजार बुलेट्स हैं और मै तो कि गाईज टैंक वहां पे है तो मैंने कहा अगर ओपन में जाओंगा ना यार टैंक बहुत गंदा मारता है और रुको अभी पहले अपने सब्सक्राइबरों को देखता हूं क्या करते हो चलो गाईज छोड़ो अभी सब्सक्राइबरों यहां पर से ओके मार रहा है अंदल दिख रहा है ना इस पर मारो यह अगर बजू को बगरा भी मारता है तो आप में लगेगा नहीं आराम से आप लोग जो है ना यहां पर बैटके इसको मार रहा था तो अपने सब्सक्राइबर भाई जो है ओपर में गए और आप लोग देखो यार क्या ही गजब तरीके से बजू का कैसल सब पुटेंगे अगर एक तो गया और मैं तो जो यह ना काइस कंटेनर के पीछे आराम से बैटके मार रहा हूं उसको एक बुलेट की नहीं लग दी है में तो बात में जो यह ना अपने सब्सक्राइबर भाई ने देखा भाई यह कुछ आराम से वहां पर काइटके मार रहा है तो बात मुझे ने एक तो सब्सक्राइबर भाई भी मेरे पीछे आ गए इसको मार निकले है तेख पक्यार हम लोगे ने काफी जल्दी मार दिया मेरी सारी की सारी बुलेट्स खतम हो गई है बस थोड़ी सी बुलेट्स बची यह है मुझे डारे गई मेरी बुलेट्स खतम हो जाए एंड थोड़ा सा हेल्थ बचा रहे तो खुट भी पाईगा अट लेट्स ही मेरी एंसर वेंसिट्स भी खतम हो गई ओकी गईज यहां पर टेंक वगेरे तो फूट चुका है तो फटावट्स से गाड़ी में बैठते हैं और चलते हैं वेट करते हैं इसका आग मुझने का और आपने को क्या मिलता है यह पूट में तो कुछ कोई है नहीं और मेरे पास यार लगबग 17 पुलिट्स एक्स्ट्रा बची विए एक लोड के बाद वेट करना है और देखते हैं क्या मिलता है यार पटे एक चीज़ तो है जब से सॉट गन वाला अपडेट आया ना अबसे बंदा कोई रुपता नहीं अलासता है तो चलो यार पटावट से चलते हैं डीव रिफाइनर चाहिए एड मिला तो यहाँ पर गाईस अपने को डीव रिफाइनर वगेरा तो नहीं मिला है तो यहाँ पर सबने लूट वगेरा देख लिए डीव रिफाइनर नहीं मिला तो वो भाई बोला यार भाई डीव रिफाइनर नहीं मिला तो मैंने कोई टाइशन नहीं कल और पोड़ेंग है कल तो मिले गए फिर उसके बाद काईश हम लोग यहां पर पहुंचें और यहां पर हम लोग ने कुछ बंदों को देखा तो बाद में यह जो दिखा मेरे को लगता है यह बंदे ने अब भी बेस वोगिरा बनाया तो मैंने का यार इन से फाइट वोगिरा क्या ले ना छोड़ो यार चलते है बट आपने सब्सक्राइबर भाई को जादी था चुलता नई भाई मार के जाएंगे मैंने का तुभी मार भाई मैं तो नहीं मारूंगा बट मैंको वहां पे काफी दूरे एक बंदा दिखा तो मैंने उसमें फायर किया उसमें 30 का डामज है लगता है यार बंदे के पास आर्मर तो है मैंने गाड़ी उधर लेके जा रहा था उन बंदों को मारने के लिए बट गाड़ी यहां पर मेरा फर्स्ट चुका था तो मैंने फटावर से रिस्टोर्ड किया और जैसी में उनके बेस के पास जाके देखा तो बाद में पता चला यार ये भी नए बंदे फिर मैंने यार वहाँ पर कैंसल किया मैंने का छोड़ यार यहां पर रुखके कोई फाइदा नहीं है फटावर से गाड़ी में बैट और चलते हैं तो देखो अके आया बंदा छोड़ो यार मारने का मन नहीं है मेरा भी पटावट से गाड़ी में बैठते हैं और चलते हैं वसे यार मेरे साब से तो बोला जाए ना गाइस ऐसी ग्लोबल टाइप के सरवर ना फुराने बंदों के लिए भी बनाना चीह है मतलब जिनको बैठ वगे रहे से मतलब नहीं है क्योंकि यार बैठ में ना बहुत ज़्यादा कुट्टा घानी होती है मतलब जस्ट इंज्वाइमेंट के लिए एक ग्लोबल सरवर होना चाहिए जिसमें जाओ मजे करो और निकलो भार यार बैठ में तो पंदरा बंदरा बीस बीस बंदे एंड बैज ड्रॉप में पचापचा साथ साथ बंदे एक टीम बुला दीती है तो उसमें फाइदा किया एके लिए तो उसके बाद यार यहाँ पे हम लोग सारे का सारा लूट बेस में रखा आये थे मिलेटरी मैंने चेक आउट किया एवेंजर को एवेंजर तो मेरे को यहाँ पे दिख चुका था तो मैंने डिसैड करना चलो यार एवेंजर को मैं फटामट से गिलिच करता हूँ बट यार इस बारी जोए एवेंजर गिलिच हुआ नहीं क्यों नहीं वहां मुझे पता नहीं चला लगता है मैं जोए ना एवेंजर से ज़्यादा दूर नहीं कहा था तब तक यार अपना टीम मेट आया है यहां पर पीछे से और उसमें जोए आवेंजर को दो मिनिट में भर दिया मैंने का थोड़ा सा पीछे जाता हूँ जहाँ पर एविंजर मेरे को फायर करना छोड़ेगा जब अपने कोड़े को फायर की रहेगा ना फिर हम लोग जाएंगे अच्छा तक अपना सब्सक्राइबर आया अपना सब्सक्राइबर जोए ना उसको भरने लगा मैंने खिर चलो वई हम भी लोग चलते हें और धेक के आते हो उसको मार चाएंगे अगर गाइस अपने को अविंगर मार रहे हों क्या हम लोग कुछ इस तरीके से मार पाएंगे इसको ट्राइख थे हाँ याँ यहाँ पे ने हम दो लोग आविंचर को इजिली मार सकते हैं इस जगर से देखो बुलेट्स लग ली है बट अपने टीमेट ने यहाँ पर आवेंजर को भर दिया है तो फटावट से यार चलते हैं देखते हैं आवेंजर से अपने को क्या मिला इलेक्रोमेगनेटिक टरेंट मिल जाए ना इलेक्रोमेगनेटिक टरेंट तो मिला नहीं अपने को बट कोई नहीं सारे का सारा लूट उठाया उसके बाद हम लोगों ने पलपल रूम कर लिया अपने टीमेट ने फिर क्या था यार यहाँ पर बंदे को जाद ही एग्रेसिफ हो गय थे वो ही बंदे जिनको अब भी हम लोग कुछ दिर पहले मारे थे तो बाई वो नूब, चाइनीज, अलाना, फनाना, धिमगाना जो भी है आजा हमसे पीपी करने के लिए और वो भी तीन-चार बंदे थे तो मैंने का चलो ठीक है यार मैं भी अपने टीमेट्स को, अपने फ्रेंट्स लोगों को बलाता हूँ तो यार, यहाँ पे मैं लगबख पूरा रेडी हो चुका था मैंने गन बनाया, आर्मर बनाया, आमो बनाया उसके बाद जो एना, अपन लोग जा रहे थे पागल हो गई तो उसके बाद यार, यहाँ पे जो एना, मैंने एमो बनाया और आर्मर बनाया, अभी मैं जो एना, थोड़ा सा जीपी बना रहा हूँ जैसी अपना सारे का सारा सामान रेडी हो जाएगा, बन बन के फिर जो एना, अपन लोग चलेंगे आज यार, बस वाले पगलाया गई यहाँ पे तो जितना भी है, एमो बनाता हूँ और चलते हैं यार, इनको ढूंडूंड के मारेंगे आज तो तो यहाँ पे हम लोग लोकेशन पूछ रहे थे बंदों ने लोकेशन बरताया है, इसनो वाली शोप का तियार चलते हैं तो मैं भी बुलेट्स वागेरा बना रहा हूँ क्योंकि तीन- refusing बंदे हम लोग तो बुलेट्स वागेरा तो चाहिए होगा अपने को एड़ confront बुलेट्स नहीं है क्योंकि मैं भी इतना focus खेल नी रहा हूं तोड़ा सा सलफर चारकुल वगेरा है पस इतना ही समाने गाइस अपने में तो सिरिंच वगेरा उठा लिया मैंने और मुझे लग रहा है डाफिनेटली गाइस गलत पंगा तो होने वाला है वहाँ पे एक घंटे बाट ड्रॉप भी आएगा अगर ये बंदे यहाँ पे नहीं मिले तो भाई आज तो मैं एक घंटा रुखने के बाट ड्रॉप में भी जाऊंगा और वहाँ पे भी देखेंगे अगर वहाँ पे मिलेंगे तो वहाँ पे पेलेंगे इनको तो चलो गाइस I am ready पर आवट से मैं थोड़ा सा फ्यूल वगेरे ले लेता हूं पर यहाँ पे यार अपने पास फ्यूल वगेरे तो है नहीं तो मैं ऐसे करता हूं अपने पास थोड़ा सा वह गाफेक्ट होगा उसके हम लोग फ्यूल बनाएंगे फिर चलते हैं मैं को बाद में आ यार अपने पास फ्यूल नहीं है थोड़ा सा गोड़े का खाना भी ले लेते हैं अकर गोड़े को खाने की जरूरत होगा तो at least यार हमें फार्म वगेरा नहीं करना पड़ेगा क्योंकि अपने पास अल्रेड़ी यार काफी जादा फूद है तो चलो गा फैट उठाता हूं थोड़ा सा नीचे तो हमें कहीं पे भी फ्यूल वगेरा नहीं मिला मैंने का चलो एक बारी उपर चलता हूं उपर के बॉक्स में चिक आउट करूँगा क्या पता यहां पर अपने को फ्यूल वगेरा मिलेगा नहीं है इस पॉक्स में भी ओके काइज यहां पर मेरे को लगबग चार्ट सुकर एक फ्यूल मिल गया तो इतने फ्यूल से तो काम अपना भनी जाएगा तो चलो यहां चलते हैं फटावर्ट से गाड़ी लेके और आप आएगा ना भीड़ो मजा तो भाई यहां पर अपना टीम मेट गाड़ी पर बैट चुका है चिनको मैं इस पिसली बुलाया हूँ उन बंदों को पेलने के लिए आई मीन थोड़ा सा जो अपने फ्रेंड्स लोगे न वो रहे तो थोड़ा सा 100% chances रहता है कि हम लोग मार पाएं बट यहां पर गाइस हम लोग पहुँचे और अभी तो अपने को यहां पर कोई दिख नहीं रहा है और यहां पर कैंप करने का दो बनाया वह लगता यहां पर बंदे ग्लाइडर वाले बंदे थे किसी बंदे को कैंप कर रहे हैं बट हम लोग ने रिपोर्ट के रहा चेक करी कोई बंदों को नाम आ नहीं था है तो उसकी बाद हम लोग ने डिसाइड करा चले यार हम लोग आगी चलते हैं, गेस्ट स्टेशन के पास में, मैं भी वहाँ पे अपने को वो बंदे मिलें, देख रहे हो गाईज, चार पांच वैंडिंग है, मतब अब सर्वर में बंदे ही नहीं है, जिस सर्वर में बंदे ना रहे ना यार, खेलने का मन भी नहीं करता है, इसलिए हम हम लोग गये दूसरे, आई मीन, मिलेटरी आरे के अस्टेशन के पास में, या पे अपने को एक बंदा दीखा, मैं पिस्टल से मारा है, लगा 92, 32 का हैड, 92 का हैड और 32 की बॉड़ी, तो अपने टीमेट वहाँ पे जो एना अपने टीमेट है बोला भाई, इसको मैं मार के जाओंगा, भाई बंदे का भी श्वाइक देख रहे हो पिस्टल से, तो हम लोग जोए ना उन बंदे से पूछने हैं वह या अपना बेस का लोकेशन तो बताओ, किदार हो तुम लोग, उदर ही आ जाएंगे हम लोग फाइट वगेरा घर निकले, उमारे पास गलाइडर ह तुम अपने आपको प्रो समझ रहे हो, तो उसके बाद जोए ना गाईज, यहाँ पर से हम लोग अपने टीमेट ने इस बंदे को बजाया, और मैंने का आजा भई, उस बंदे के पास पिस्टल है, मार के भी फाइदा नहीं है, और यहाँ पर गाईज, अम लोग बाट बे मैं तो जो है ना गाईज, उन बेस को ढूँड रहा हूँ, उन बंदों को ढूँड रहा हूँ, पैट वो मिल नहीं रहे है अपने को जिवन्दी का हैड दीख रहा है, मेरे को छोटा सा टकला इसको मार तो एक एक टी का लगा उसको, तो अपने टीमेट ने का वो उदर के साइड है ना, मैं पीछे से चाता हूँ, इसको मार के आता हूँ चला बई, तो उसके बाद गईज लगबग 10-15 मिनिट थे ड्रॉप के आने का, तो मैंने का, मैं ऐसे करता हूँ, थोड़ा सा खाना वगेरा खा के आता हूँ, जैसे ड्रॉप आता है, फिर आउँगा बाद में, ओरे भाई, अपना टीमेट जो ने याँपर ट्राप में फ स्टेशन वगेरा गए, बाट वो बंदेर दीखे नहीं, फिर उसके बाद यार हम लोग पहुंचें याँपर, ड्रॉप में, देखते हैं, बंदेर होते हैं या नहीं होते हैं, तो चले यार सबसे पहले तो मैं ड्रॉप को करता हूँ, अनलोग, तो गाइस याँपर हम लो करना है, रिपोर्ट चेक आउट करता हूँ, रिपोर्ट में तीन-चार बंदे तो हैं, बट आइटिंग ये बेस के अगल बगल है न, वो ही बंदे है, तो यहाँपर अपना टीमेट फायर कर रहा था, मैंने का भई किसको फायर कर रहा है, तो वो इस्पिरिड मॉस्टर मा परने में लगावा है, को भी बंदे है नहीं गाई सर्फर में, क्या करें यार, ऐसा सर्फर खेल के फायदा है या नहीं है, या फिर नए सर्फर स्टार्ट करूँ यार, प्लीज कमेंट सेक्शन में ज़रू बताना, मेरे तो यार, करते ही, मूर घराब हो जाता है, जिस सर् अगर उस ड्रॉप में भी जाओं, उस ड्रॉप पे बंदे नहीं आए तो यार, मज़़ा नहीं आता, तो भाई लगता है, आइटिंग ड्रॉप का टाइम हो चुका है, तो फटावर्स चलते हैं, ड्रॉप को पक, अनलोग करते हैं, और लूट उडाके भगते हैं याप इ तो भाई लगबग हम लोग ने पूरा का पूरा दस मिनट यहां पे वेट किया, रिपोर्टर में कोहीं भी बंदा नहीं आया, तो फटावर्स से ड्रॉप उठाते हैं और निकलते हैं, बस 30 सेकंड बचावाए, 30 सेकंड बाद गाईज, वीडियो हम तो यहीं पर एंड करे और मेरा सर्वर भी यहीं पर एंड होता है, ठीक है, एक तो मुबाइल से खेल रहा हूं, मुबाइल से थोड़ा सा हिम्मत तो करता हूं, पीपी करने का बट बंदे ही नहीं होते हैं, तो चलो गाईज, यहां पर हम लोग ने लूट पके रहा उठाया है, ड्रॉप काईज, ठीक ताग रूट मिली गिया था, एंड जितना भी यार मेरे पास रूट वगेरा है, नाम में वो जो ब्रो सरन नाम से बंदा था, उसके देदूँगा, एंड तो चलो गाईज, आज की वीडियो हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मैं भी कल, या फिर बट्स्टो जो है, न तो मिलते हैं, एक और नई PC gameplay की वीडियो में, रात को 8 बजे, तब तक कले goodbye, see you guys in the next video, bye bye, मैं loot पगेर उठाता हूं, और चलते हैं, तो ठीक है, loot पगेर उठा लिया है, और उसके बाद भागते हैं सीधा base के तरफ, और बस, आज का वीडियो हम लोग यहीं पर end करेंगे, goodbye and have a nice day, okay, bye bye